नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल Telly Khazana में। नया दिन नया वोटिंग ट्रेंड, और ये जो वोटिंग ट्रेंड है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये जर्नी वीडियो के बाद का है। जर्नी वीडियो पांच लोगों की दिखाई जाती है और उसके बाद चीजें पलटकर चेंज हो जाती है। मुझे पर्सनली बुरा अभिषेक के लिए लग रहा है, क्यों बुरा लग रहा है इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर जाना और साथ ही साथ मेरा दूसरा चैनल राहुल भोज कॉमेडी है, उसको तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बिग बॉस के बाद वहां पर बवाल है, धमाल है, माला माल है। तो ऐसे में यहाँ पर अगर बात की जाए, पांच लोग जो घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुए हैं, जर्नी वीडियो के बाद ये पूरा नॉमिनेशन का दायरा चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। और मुझे पर्सनली अभिषेक के लिए बहुत बुरा लग रहा है दोस्तों, पता नहीं क्यों, क्योंकि उस बंदे ने ब्लड स्वेट टीयर सब कुछ दिया, बट लेकिन वो विजेता और विजेता की जो रेस होती है उससे काफी पीछे हट गया। तो लास्ट नंबर पे अरुण भैया बने हुए हैं। अरुण भैया हम सबको पता है कि वो ठीक है, बिग बॉस के लायक लोग उनको मटेरियल टॉप फाइव का नहीं समझते हैं, और कई लोगों ने अपने अभी जो घर वालों के, मतलब ये जो घर वाले हैं, इनके इष्ट मित्र जो अंदर गए हैं अभी, उनके इंटरव्यूज में ये बात है कि अभी ये अरुण जो है वो डिजर्विंग में नहीं है। बट ठीक है, अरुण दिल के साफ हैं, तो एक बार जो है रिश्तों का गेम था कहीं ना कहीं, तो डिजर्विंग वन है वो, तो हम क्या कह सकते हैं। वहीं इसके साथ साथ अगर बात की जाए, नंबर फोर पे पंजाबी बच्चा है। पंजाबी बच्चा बल्ले बल्ले करते हुए पूरे जो है वोट्स खा रहा है, यानी कि मनारा, मनारा जो है वोट्स खा रही है, अच्छे खासे उसको बढ़ोतरी मिली है। आपको बता दूं दोस्तों, तो थर्ड पोजीशन पे जो है उसके कंपेयर, उससे अगर टक्कर की बात करें मनारा की, तो बहुत ही मतलब उन्नीस बीस का फासला है। और थर्ड पोजीशन पे पता है कौन है दोस्तों? अपना प्यारा अभिषेक, सबसे ज्यादा मेहनती, जिसने शो को अपना सब कुछ दे डाला। वो कहते हैं ना कि अपनी आत्मा तक स्ट्रिप कर डाली, वैसे ही सेम अभिषेक ने किया। तो अभिषेक जो है वो थर्ड पोजीशन पे आ गया है दोस्तों, क्योंकि जर्नी वीडियो की वजह से काफी ज्यादा चेंजेस हुए हैं। वहीं अगर बात की जाए तो सेकंड पोजीशन बड़े ही कमाल की पोजीशन है दोस्तों, यहाँ पर कभी भी कोई भी बैठ रहा है। सेकंड पोजीशन पे अभी इस वक्त Ankita चल रही हैं और देखना ये होगा कि Ankita और Ankita के फैंस सेकंड पोजीशन को किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, क्या वो फर्स्ट पोजीशन पे पहुंच पाएंगे। खैर वैसे आप वोटिंग ट्रेंड का टेंशन मत लीजिएगा, मैं आपको सारी चीजें बताता रहूंगा और आपको पता है कि मेरे गुप्तचर कभी गलत नहीं होते। पूरे सीजन में मेरे गुप्तचरों ने जो खबरें बताई हैं उसी को ही देखकर आपने चटकारे भी लिए हैं और कई चैनल्स ने मुझे कॉपी भी किया है।
नंबर वन पे है Munawar फारूकी, क्योंकि जर्नी वीडियो इतनी शानदार उसकी बना दी जिससे लोगों का दिल पसीज सा जा रहा है और Munawar जो है वो नंबर वन की रेस में दौड़ लगा रहा है। वैसे खैर आपको बता दूं तो Munawar, Ankita और अभिषेक, इन तीनों के बीच में अब फासला बहुत कम है, कभी भी कोई भी हो सकता है। तो फैंस लोग, आप लोग जोर लगा दीजिए। वैसे खैर मुझे नहीं लगता Munawar के फैंस को जोर लगाने की जरूरत है, क्योंकि Munawar तो ऑलरेडी अपना फिक्स विनर है। सो, आपको क्या है कहना, आप किसे वोट कर रहे हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा और सारी अपडेट राहुल भोज आपको बताएगा। So keep on watching, bye bye.